नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का टेस्ट पेपर लाइव परिवार के अंदर। और AIIMS Gorakhpur की तरफ से आपके पास एक वैकेंसी आई है और वैकेंसी है जो आपको स्टाफ नर्स की वैकेंसी है। ट्यूटर की वैकेंसी भी वहाँ है, लेकिन आपको अभी जो NOTIFICATION है वो स्टाफ नर्स के लिए है। और पोस्ट जो है दोस्तों आपके पास वो 57 पोस्ट है। तो जिन पर्सन्स का या तो आप बोल सकते हो कि बहुत ही लेवल पे रहे हैं नॉर्थ साइड के अंदर, या फिर जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है या एक दो नंबर से रहे, उनके लिए बहुत अच्छी वैकेंसी है कि अपनी मेहनत को कंटिन्यू रखें, कंटिन्यू रखने के बाद वहाँ अपनी सफलता जो है उसको पाएं। और दूसरी बात यह है कि शायद यहाँ 80-20 भी नहीं है देखने को मिलेगा आपको, तो आपके पास लगभग चांस है आप वो भी ऑप्शन हटा सकते हो अपने उसमें से कि 80-20 था इसलिए सिलेक्शन नहीं हुआ। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। All India Institute of Medical Science Gorakhpur से वैकेंसी है। और याद रखना दोस्तों, गो AIIMS Gorakhpur जो है आपके पास, AIIMS Gorakhpur जितने भी आपके एम्स हैं उन सारे एम्स के अंदर से बहुत ब्यूटीफुल एनवायरनमेंट है, वहाँ का काम करने का प्लेजर है, वहाँ पे इतना वर्कलोड नहीं है। तो आपको अगर चॉइस है कि सैलरी भी अच्छी मिले और उसके बावजूद भी काम ना हो तो आप AIIMS Gorakhpur चुन सकते हो। चलिए सेकंड दोस्तों, दूसरी बात यह है, पोस्ट कितनी है सर आपके पास? सत्तावन पोस्ट है। पोस्ट कौन सी है? स्टाफ नर्स, बिल्कुल बीएससी, जीएनएम, पोस्ट बेसिक तीनों अप्लाई कर सकते हैं। और आपको पता है कि जितने भी एम्स के एग्जाम होते हैं, जितने भी सेंट्रल लेवल के एग्जाम होते हैं, सब में ऑनलाइन एग्जामिनेशन चलता है आपका, और ऑनलाइन ही तरीके से फॉर्म भर सकते हो, तो ऑनलाइन रहने वाला है। ये उसकी वेबसाइट है दोस्तों, इसको आप देख लेना एक बार, यहाँ से आपका फॉर्म फिल होगा। उसके बाद तीसरी बात यह है कि दोस्तों क्या क्या मांगा है, देखो बीएससी वाला पर्सन भर सकता है आपका फॉर्म। तो यहाँ आप इस बात को समझिए कि यहाँ बीएससी नर्सिंग मांगा है, है ना। उसके बाद दोस्तों पोस्ट बीएससी, उसके बाद यहाँ पे पोस्ट बीएससी के अंदर दो साल का कोर्स, यानी जीएनएम प्लस पोस्ट बीएससी कर सकता है, और रजिस्टर्ड होना चाहिए आईएनसी के अंदर और स्टेट नर्सिंग काउंसिल के अंदर वो होगा ही आपके पास। एक्सपीरियंस मांगा है, three year experience as a staff nurse grade second as per in a minimum hundred bedded hospital. ये बात आप याद रखना कि एक्सपीरियंस जो मांगा है दोस्तों वो दोनों से मांगा है। किससे मांगा है सर आपके पास? इनसे भी मांगा है और इन यहाँ से इनसे मांगा है आपका एक्सपीरियंस। उसके बाद डिजायरेबल जो है आपके पास, use computer hand on experience in office application spreadsheet and presentation. ये कुछ ज़्यादा अच्छी बात है नहीं, आपको तो वही काम करना है जो आपका है, और वो का, क्या काम है आपके पास, पेशेंट की देखभाल करना। चलिए अपन एलडीसी के लिए भर्ती वहाँ हो नहीं रहे, एग्जाम की डेट अभी आई नहीं है आपके पास, लेकिन ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की डेट आपकी आ चुकी है। ऑनलाइन जो है एप्लीकेशन आपके 28 अक्टूबर से स्टार्ट हो गए थे, उसके बाद 21 नवंबर तक आपके चलेंगे, तो काफ़ी दिन है अभी आपके पास, 15-20 दिन है, है ना। तब तक आप अपने मन को बना लीजिए और रण में उतरने की तैयारी कर लीजिए आप। बिल्कुल एग्जाम डेट आपकी अभी आई नहीं है। उसके बाद अगर अपन बात करें कि कितने पैसे आपसे लिए जाएंगे दोस्तों, तो अगर आप अनरिजर्व कैंडिडेट हो और आप ओबीसी हो तो कोई रैंकिंग में डिफरेंस ज़्यादा नहीं आता, तो पैसे में भी डिफरेंस ज़्यादा नहीं है आपके लिए। कितना है सर आपके पास? सत्रह सौ सत्तर है, उसमें से पंद्रह सौ रुपये कौन लेगा सर आपसे? एम्स लेगा, और बाकी कौन लेगा आपसे? सेंट्रल गवर्नमेंट लेगी जीएसटी के तौर पे। उसके बाद एससी एसटी अगर आप हो तो चौदह सौ सोलह है, उसके अंदर बारह सौ तो एम्स लेगा आपसे और फिर जीएसटी जाएगा। डिसेबिलिटी के लिए कोई नहीं है सर, अगर आप पर्सन जो डिसेबल हैं, जिनके अंदर डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट मिल रहा है, उनके अंदर कुछ भी फीस नहीं है आपके पास। उसके बाद आपको सबको पता है कि पैसे वापस रिफंड कहीं नहीं होते, तो यहाँ कैसे हो जाएंगे।
है ना, सेल not be refunded, ये बात आप याद रखना, तो सोच समझ के फॉर्म भरना। उसके बाद बिल्कुल सही बात है, four seven six double zero से salary one five one double zero तक रहेगी आपके पास, यानी सैलरी जो है आपके दोस्तों वो पे लेवल रहेगा एट लेवल का। तो सैलरी वैलरी में कोई दिक्कत है नहीं, तैयारी अपनी मजबूत रखिए, उसी तैयारी को थोड़ा सा आगे और बढ़ा दीजिए। नॉर्सेट सिक्स पॉइंट जीरो की जो तैयारी कर रहे हो उसमें बीच में जाकर आपको एक एग्जाम देना है, तो तैयारी को जांचने का मौका मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों एज क्या रहेगी आपके पास, एज जो रहने वाली है वो कितनी रहेगी सर आपके पास, थर्टी फाइव ईयर तक एज रहती है एम्स के अंदर। दूसरी बात रिलैक्सेशन कितना मिलेगा, एस सी एस टी में पाँच साल मिलेगा, ओबीसी में तीस साल, तीन साल नॉट थर्टी थ्री ईयर मिलेगा। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट उनको दस साल मिलेगा। लेकिन याद रखना यहाँ एज जो है रिलैक्सेशन के बाद भी आपके पास फिफ्टी सिक्स ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मतलब ऐसा नहीं हो कि पचास साल से ज़्यादा की एज और दो साल बाद आप रिटायरमेंट ले लो, प्रोविजनल पीरियड होते ही आपका रिटायरमेंट आ जाए, ऐसा नहीं हो आपके पास। एक्स सर्विसमैन के, एक्स सर्विसमैन जो है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट का क्राइटेरिया होता है उसके हिसाब से उनको रिलैक्सेशन मिलता है, वो आपको पता है। चलिए, तो ये एज रिलैक्सेशन है जो नॉर्मल सभी एम्स के अंदर लगभग ऐसा होता है, नॉर्सेट के अंदर भी आपको ऐसा ही मिलेगा देखने को। उसके बाद दोस्तों एग्जाम सिलेबस जो है वो सेम पैटर्न रहेगा एग्जाम सिलेबस का आपका, जो पैटर्न आपको कहाँ था उसके अंदर था, समझ रहे हो बात को। और एग्जाम पैटर्न के बारे में जानकारी आपके पास आ जाएगी, क्योंकि अभी भी ये बात चल रही है कि नॉर्सेट जो सिक्स पॉइंट जीरो होगा उसमें प्री होगा, मेन होगा, प्री होगा, मेन होगा, वो बातें चल रही हैं। तो जैसे उसके बारे में कोई अपडेट आएगी तो वो अपडेट आपको बता दी जाएगी। लेकिन आप याद रखना कि nursing GK not nursing reasoning और मैथ, ये तीन चीज तो आपकी आएंगी ही आएंगी, है ना, ये तो आती है हर जगह। नर्सिंग आएगी आपकी पूरी की पूरी, रीजनिंग आएगी आपकी और मैथ आती है, तो ये तो सिलेबस रहने वाला है आपका। थोड़ा बहुत मैथ आता है, है ना, एक आध क्वेश्चन आता है जो रीजनिंग का पार्ट, रीजनिंग के कंपार्टमेंट में ही आता है, आप सोच सकते हो उसको, थोड़ा बहुत मैथ पढ़ना पड़ता है। चलिए उसके बाद, या फिर अपन बोले बहुत शॉर्ट एंड स्वीट अगर अपन मैं बोलना चाहूँ आपको, तो यहाँ दो ही बातें पढ़ के जाना आप तो, एक तो नर्सिंग आएगी पूरी आपकी और एक कौन आएगा सर आपके पास, जनरल एप्टीट्यूड से आप बोलते हो, है ना, जनरल एप्टीट्यूड जो है वो आएगा आपके पास, जैसे रीजनिंग बोलते हो, ये दो ही बातें आपको देखने को वहां मिलेंगी। उसका पूरे का निचोड़ जो है वो मात्र आपको तीन हजार रुपये में मिलेगा, जो पूरी नर्सिंग है आपकी और जो आपकी पूरी रीजनिंग है, मैथ भी आ जाए तो वो भी अगर एक आध क्वेश्चन कोई लटक जाए आपका, जो छोटे क्वेश्चन आपके पास होते हैं जैसे स्पीड निकलवा ली आपसे, औसत चाल वगैरह के जो क्वेश्चन होते हैं वो आते हैं वहां पे, वो आपके पास पूरे कितने में मिलेगा दोस्तों, तीन हजार रुपए के अंदर। बहुत नॉमिनल प्राइस है। अगर आपको लग रहा है कि कहीं से भी जिस भी रेस्पेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन से आप पढ़ के आए हो वहां आपकी थ्योरी थोड़ी बहुत कमजोर है, कोई सब्जेक्ट वीक है, तो आप इतना इन्वेस्टमेंट कर सकते हो कि आपको उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंदर से बहुत बेनिफिट मिलेगा। नौ सौ घंटे की क्लासेज हैं दोस्तों, मैं बता रहा हूँ आपको, और बहुत डीप पढ़ाया पढ़ाया गया आपको। तो अब ऐसा तो टाइम है नहीं आपके पास कि आप चीज़ों को दोबारा कोई ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन कर सको। तो मैं बता रहा हूँ आपको कि बहुत नॉमिनल प्राइस में तीन हज़ार रुपये के अंदर अगर आपको कोई दो तीन सब्जेक्ट अगर रह रही है, एक सब्जेक्ट रह रही है, तो आप इसे ज्वाइन कर सकते हो, है ना। और जिनकी बिल्कुल भी थ्योरी तैयारी नहीं है, जो फ्रेशर ही तैयारी कर रहा है, उसके लिए तो बहुत अच्छा है, तो अपना तैयारी कर सकता है। तो ये वैकेंसी थी दोस्तों आपके पास। तो जुड़िए अभी टेस्ट पेपर लाइव परिवार के साथ।
और अपनी सपनों को उड़ान दीजिए और अपनी मंजिल तक पहुंचिए। बिल्कुल वैकेंसी आपकी आ चुकी है, AIIMS Gorakhpur की वैकेंसी रहेगी दोस्तों। चलिए मिलते हैं किसी और NOTIFICATION के साथ, तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, धन्यवाद।